हेलो स्टूडेंट्स मेरा नाम Gokul Ram Nishad है, सहायक प्राध्यापक रसायन शास्त्र, शासकीय दिग्विजय महाविद्यालय राजनांदगांव। आज हम पढ़ने वाले हैं बीएससी फाइनल ईयर केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यूनिट टू जो है वो हम स्टडी करने वाले हैं, electronic spectra of transition metal complexes. इसके पहले की बहुत सारी और जानकारियाँ ऑर्गल डायग्राम को समझने के लिए चाहिए, वो इसके पहले वाले वीडियो में है, उसको देख लीजिएगा। आज हम ऑर्गल डायग्राम पढ़ते हैं। ऑर्गल डायग्राम हम बेसिकली तीन पार्ट्स में पढ़ने वाले हैं, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री करके। पार्ट वन जो है वो ऑर्गल डायग्राम का इंट्रोडक्टरी पार्ट होगा कि ऑर्गल डायग्राम कौन कौन सी चीज़ों को एक्सप्लेन करता है, किसने दिया और इसके बारे में और जानकारियाँ। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं इसमें ऑर्गल डायग्राम को जिस साइंटिस्ट ने दिया उसका नाम था लेस्ली ऑर्गल, 1955 में दिया गया था। ऑर्गल डायग्राम जो है वो वीक फील्ड लिगेंड को एक्सप्लेन करता है, जिसे हम हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस भी कह सकते हैं। ऑर्गल डायग्राम के अंतर्गत हम जो ग्राफ प्लॉट करेंगे, डायग्राम जो प्लॉट करेंगे, वो जो है वो फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी और लिगेंड फील्ड स्ट्रेंथ के बीच जो है वो ग्राफ प्लॉट किया जाता है। बेसिकली जितने प्रकार के मेटल कॉम्प्लेक्सेस होंगे, चाहे वो मेटल फ्री मेटल आयन हो या मेटल फॉर्म में हो, तो उसके लिए हम जो ग्राफ प्लॉट करेंगे वो फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी या ये कह सकते हैं कि क्षेत्र विपाटन ऊर्जा और लिगेंड क्षेत्र शक्ति के बीच खींचा गया ग्राफ रहता है। हम ये देखते हैं कि ऑर्गल डायग्राम जो है वो चक्रण अनुमत अवशोषण जो बैंड है उसके बारे में एक्सप्लेन करता है कि जितने प्रकार के कॉम्प्लेक्सेस होते हैं उसमें चक्रण अनुमत जो अवशोषण बैंड बनते हैं उसके हिसाब से वो कौन सा इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा देगा डीडी ट्रांजिशंस के अंतर्गत, उसके बारे में एक्सप्लेन करते हैं। जनरली जितने प्रकार के जो इलेक्ट्रॉनिक स्टेट रहते हैं उसमें हम जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन स्टडी करते हैं वो ग्राउंड स्टेट पर आधारित होते हैं, लेकिन हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं स्पिन अलाउड ट्रांजिशंस। तो स्पिन अलाउड ट्रांजिशन में दोनों प्रकार के जो ग्राउंड स्टेट रहते हैं, ग्राउंड स्टेट और एक्साइटेड स्टेट, दोनों स्टेट के बारे में हम स्टडी करते हैं। मेटल कॉम्प्लेक्सेस में उसके इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी को एक्सप्लेन करने के लिए वैसे तो दो स्पेसिफिक थ्योरी है, एक है तनाबे सुगानो डायग्राम और दूसरा ऑर्गल डायग्राम है। पर हम अभी हमारे बीएससी फाइनल ईयर के सिलेबस में हम ऑर्गल डायग्राम है, हम ऑर्गल डायग्राम पर डिस्कस करेंगे। ऑर्गल डायग्राम में दो प्र, दोनों प्रकार के जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, चाहे वो ऑक्टाहेड्रल हो चाहे टेट्राहेड्रल हो, दोनों प्रकार के कॉम्प्लेक्सेस के बारे में स्टडी करते हैं। आ, हम पहले ये देख लेते हैं कि ये ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्सेस में डी वन से लेकर डी नाइन तक का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसमें ग्राउंड स्टेट क्या होगा और एक्साइटेड स्टेट क्या होगा, इसके बारे में पहले जानकारी लेते हैं। डी वन से लेकर डी टेन तक के कौन कौन से इलेक्ट्रॉनिक स्टेट में क्या क्या उसके ग्राउंड स्टेट होंगे और क्या क्या उसके एक्साइटेड स्टेट होंगे। तो हम देखते हैं कि कौन कौन से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में कौन कौन सा ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म और एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म पाया जाता है। डी वन और डी नाइन के लिए जो ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म होता है वो टू डी होता है। टू डी, और इसमें एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म जो है वो नहीं पाया जाता। डी टू और डी एट दोनों के लिए थ्री एफ जो होता है वो ground term, ground state energy term होता है, और इसमें एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म जो होता है वो होता है थ्री पी होता है। डी थ्री उसी प्रकार डी थ्री और डी सेवन के लिए जो ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म होता है वो फोर एफ होता है, और इसके लिए एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म जो होता है वो फोर पी होता है। डी फोर और डी सिक्स दोनों के लिए जो ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म होता है वो फाइव डी होता है, फाइव कैपिटल डी, और इसमें एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म नहीं पाया जाता। ठीक उसी प्रकार डी फाइव के लिए सिक्स एस होता है ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म, और एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म इसमें नहीं पाया जाता। और डी टेन के लिए ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म होता है वन एस होता है, और इसमें एक्साइटेड स्टेट एनर्जी टर्म नहीं पाया जाता। ये हम ये डिस्कस भी कर सकते हैं कि डी वन डी नाइन के लिए टू डी क्यों होगा, डी टू डी एट के लिए थ्री एफ क्यों होगा, डी थ्री डी सेवन के लिए फोर एफ, उसी प्रकार डी फोर डी सिक्स के लिए फाइव डी, डी फाइव के लिए सिक्स एस और डी टेन के लिए वन एस क्यों होगा। शायद आपने पहले के क्लासेस में पढ़ा होगा एल एस कपलिंग जिसमें पढ़ते हैं हम, जिसके अंतर्गत ग्राउंड स्टेट एनर्जी टर्म निकालते हैं। इस पर हम थोड़ा चर्चा कर लेते हैं कि एक आध एग्जाम्पल को लेकर। चलिए हम डी वन इलेक्ट्रॉनिक स्टेट को लेकर स्टडी करते हैं। डी वन इलेक्ट्रॉनिक स्टेट के लिए टू डी किस प्रकार आएगा। जैसे हम जानते हैं कि किसी का भी ग्राउंड टर्म निकालने के लिए हमारे पास जो फार्मूला होता है वो होता है two S plus one L और जे, जहाँ पर आपको पता होगा टू एस प्लस वन को कंबाइंड फॉर्म में स्पिन मल्टीप्लिसिटी कहा जाता है, स्पिन बहुलता कहा जाता है। एल जो है total orbital number, total orbital number है, और जे टोटल जो क्वांटम नंबर है। इसमें टू एस प्लस वन के लिए हमें दो डेटा आपको निकालना पड़ेगा, एस तो निकालना पड़ेगा, तो चूंकि आपको पता है कि डी वन है तो डी वन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में एक इलेक्ट्रॉन है, और इस इलेक्ट्रॉन के लिए हम मान निकालेंगे जैसे ज़ीरो, ये प्लस वन, ये plus two, minus one, minus two, तो ये इलेक्ट्रॉन एस निकालना है, एस मतलब स्पिन निकालना है। स्पिन निकालेंगे तो आपको पता है ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है तो इसकी वैल्यू आएगी प्लस हाफ, तो ये आपको पता है प्लस ऑफ हाफ होगा। प्लस हाफ के लिए आप जब निकालेंगे टू एस प्लस वन तो ये आ जाएगा two into one by two, S की वैल्यू प्लस हाफ रखेंगे, प्लस वन, इसका मतलब one plus one is equal to आ जाएगा टू। ये आपका two value two S plus one का मान है स्पिन मल्टीप्लिसिटी। ये तो हो गया टू एस प्लस वन का मान। आपको निकालना है एल, एल निकालना है। जे हम इसलिए नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि जे निकालने पे हमारा एल एस कपलिंग निकलेगा, हम अभी केवल ग्राउंड टर्म सिंबल निकाल रहे हैं। तो two S plus one plus L, L निकालना है। एल मतलब आपको देखना पड़ेगा कि ये इलेक्ट्रॉन जो है वो कौन से ऑर्बिटल में हैं। जैसे आपको पता होगा, जैसे ये जो डेटा है इस आधार पे जब निकालते हैं सबसे पहले वाला, तो ये वाला जो सेक्शन है वो चेंज हो जाएगा। ये प्लस वन, प्लस टू, ये माइनस वन और ये माइनस टू हो जाएगा। ये इलेक्ट्रॉन जो है वो प्लस टू में है, तो प्लस टू में होने के कारण एल के जो वैल्यूज़ होते हैं, जैसे आपको पता होगा zero, one, two, three, four, five, तो यदि ज़ीरो है तो वो होता है कैपिटल एस, वन होगा तो कैपिटल पी, टू होगा तो कैपिटल डी, थ्री होगा तो कैपिटल एफ, चार होगा तो कैपिटल जी और एस पाँच होगा तो कैपिटल एच होता है। चूँकि हमारे लिए अभी जो इलेक्ट्रॉन है वो जो ऑर्बिटल नंबर है उसमें वो पहले ऑर्बिटल में है और इसके होने के कारण इसका वैल्यू प्लस टू आ रहा है। प्लस टू आ रहा है मतलब टू है, तो टू होने के कारण इसकी वैल्यू आएगा डी। तो एल की वैल्यू आया आपका डी और टू एस प्लस का वन, वन का वैल्यू आया था टू। इस प्रकार से इसका सिंबल क्या हुआ, टू डी। ये हमने ये हमने इस वाले टेबल में देखा था कि ये वैल्यू डी वन के लिए जैसे टू डी आता है, उसी प्रकार डी नाइन के लिए भी सेम क्या आएगा, टू डी आएगा। बाकी जो डेटा है, कैलकुलेशन है, ये उसी प्रकार निकाला जाता है डी टू के लिए भी और डी थ्री, डी फोर, क्योंकि आपको पता है डी वन में अनपेड इलेक्ट्रॉन की संख्या और डी नाइन में अनपेड इलेक्ट्रॉन की संख्या सेम होने के कारण इसके लिए ग्राउंड टर्म सिंबल भी क्या होगा, सेम होगा। ठीक उसी प्रकार डी टू और डी एट में भी अनपेड इलेक्ट्रॉन की संख्या टू है, इसलिए इसके लिए भी जो ग्राउंड टर्म सिंबल है एनर्जी टर्म वो सेम होगा। डी थ्री डी सेवन के लिए भी फोर एफ दोनों के लिए सेम होगा, डी फोर और डी सिक्स के लिए भी ये सेम होगा। डी फाइव और डी टेन के लिए वैल्यू दोनों अलग अलग होते हैं।